So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 11 सीरीज़ में internet speed meter या फिर नेटवर्क स्पीड मीटर कैसे आप इनेबल करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो देखिए, अगर हम बात कर रहे एंड्रॉयड फ़ोनों के बारे में, अगर हम जाते हैं सेटिंग्स पे, नोटिफिकेशंस पे क्लिक करते हैं तो मैक्सिमम एंड्रॉयड फ़ोनों में आपको यह फीचर देखने को मिलता है, ठीक है। बट अगर हम बात करें आईफोनों के बारे में तो आईफोन में आपको इस टाइप का फीचर डिफ़ॉल्ट में देखने को नहीं मिलता, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट में देखने को नहीं मिलता तो हम यहाँ पे कस्टम तरीका यूज़ कर सकते हैं। कस्टम तरीके में कैसा, आपको सिंपल अपना ऐप स्टोर ओपन करना है, ठीक है। ऐप स्टोर ओपन करने के बाद ओके, यहाँ पे शायद से लोडिंग ले रहा है तो हम इसको फिर से ओपन कर लेते हैं। शायद हमारा जो इंटरनेट है काफ़ी स्लो होगा। अब आपको ऐप स्टोर में आने के बाद सिंपल सर्च कर लेना है ट्रैफिक मॉनिटर, ठीक है। थोड़ा स्पेलिंग अगर गलत भी होता है तो भी आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस टाइप का एप्लीकेशन ऑलमोस्ट ये सेवन एम बी का एप्लीकेशन है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा, कुछ परमिशन को अलाउ करना है। देन आप यहाँ पे कितना इंटरनेट का डाउनलोडिंग स्पीड मिल रहा है, कितना अपलोडिंग स्पीड मिल रहा है, डाटा आप लोगों ने कितना यूज़ किया, वाईफाई कितना यूज़ किया, टुडे कितना यूज़ किया, मंथ कितना यूज़ किया, पूरा डिटेल में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो सिंपल आप इस ऐप के माध्यम से अपना इंटरनेट स्पीड भी चेक कर सकते हो, उसके अलावा और भी काफ़ी कुछ कर सकते हैं, ठीक है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.